अब पिछले वीडियो मैंने आपको बताया था है कौन से स्टेप्स आपको फॉलो करने है so that आप अपने आइफोन को हैकर से बचा सको लेकिन वाट इव आपका आइफोन अलेडी हैक हो चुका है इसके पहले कि ये स्टेप्स आपने फॉलो किये तो आपके पास दो उप्शन से उप्शन नमर वन हैकर आपको खुद बताएगा that is कोई भी नोटिफिकेशन देगा और आपको बोलेगा कि इतने पैसे ट्रांसफर कर दो नहीं तो आपके साथ कुछ बुरा हो सकता है और दूसरे औप्शन में हैकर आपको कुछ भी नहीं बोलता है लेकिन आपकी सारी डीटा वो चोरी करता रहता है तो ऐसे केस में आपको पता कैसे चलेगा आपका iPhone हैक हुआ भी है के नहीं तो कुछ science है आपके iPhone में जो आपको check करनी है यह science चेक करने के बाद आपको पता चलड़ जाएगा कि क्या आपका microphone hack हुआ है कि नई hack हुआ है आप इन में से कुछ possibilities हो भी सकती है या फिर इन में से सारी possibilities भी हो सकती हे तो आपको सिर्फ इतना ही करना है कि इन science को check करना है इन possibilities को check करना ये पता करने के लिए कि आपका iPhone hack हुआ है के नहीं नमस्कार दोस्तों मेरना में Amit Welcome back to Ology and Taken Hindi It's time for technology तो आईए आपको ये signs या फिर possibilities दिखा देता हूँ so that आपको पता जल सके कि आपका iPhone hack हुआ भी है के नहीं तो सबसे पहले sign जो आपको check करने है तो आपका iPhone slow work करेगा अब अगर वो slow work कर रहा है उसका मतलब ये कि background में कोछ ऐसे apps है या फिर ऐसे malware है जो function कर रहा है and वो malware करेगा ये कि आपके iPhone से data चोरी करता रहेगा and since background में वो work करता रहेगा इसी वज़े से आपका iPhone जो है वो slow work करता है तो अगर आपका iPhone जरौ से ज़्यादा slow काम कर रहा है जबके आपने कोई ऐसा heavy कोई app यूज ही नहीं किया तो in that case हो सकता है कि background में कोई hacker अपना काम कर रहा है next sign जो आपको check करने है वो ये पड़ा हुआ है कोई problem भी नहीं है आपके phone में तो background activity के वज़े से भी आपका iPhone hot हो सकता है next आपको check करने है कि आपका iPhone excessively उसकी battery drain हो रही है अगर जरौत से ज़्यादा battery drain हो रही है battery की health भी अच्छी है कोई आपने ऐसे apps भी use नहीं किये तो उसका मतलब यह के कुछ activity हो रही है background में and since वो background activity हो रही है उसके वाज़े आपका phone slow तो होता ही है heat up भी होता है and most important है उसकी battery जल्दी drain होने लगेगी अब कितनी बार वो hacker यह करेगा कि आपके iPhone में जो calls है वो divert कर देगा तो आपको यह check करना है कि आपके iPhone से call जो आ रहे है वो कई divert होगी कोई और number पे तो नहीं हो रहे तो आपको यह check करने के लिए code dial करना पड़ेगा and वो code है star hash 62 hash जैसे आप यह code dial करोगे आपको पता जाज़ेगा आपके जो calls है वो कहीं divert तो नहीं हो रहे तो हो सकता है कि hacker ने full control ले लिए आपके phone का and उसके बाद वो सारे calls या message वो place कर रहा है अब कितनी बार यह भी होता है कि hacker करेगा यह कि आपके phone के थुरू international calls प्लेस करेगा and उन calls को किसी और को बेश देगा तो होगा यह कि इसका जो बेल हो आपको pay करना पड़ेगा तो since hacker ने आपके iPhone का full control ले लिया होगा तो वो सब कुछ कर सकता है तो यह चीज़े आपको monitor करनी है कि कोई unknown calls नहीं हो रहे है unknown messages नहीं हो रहे and ऐसे emails नहीं जा रहे है जो आपने नहीं किये next अगर कोई भी apps automatically open हो जा रहे है आपने उस पर click भी नहीं किया है automatically खुल जा रहे है automatically close हो जा रहे है तो हो सकते है कोई hacker attack आपके phone में already हो चुका है इसके सिवाए अगर कोई apps automatically crash हो रहे है तो भी हो सकते है एक possibility है कि एक hacker के वज़े से हो रहा है अपकोस इसके कोई और भी reasons हो सकते है लेकिन ये एक possibility है जो आपको check कर लेनी है next अगर आपके phone में कोई unknown apps है जो आपने install ही नहीं किये तो suddenly आप देखते हो आपके phone में कोई ऐसे apps install हो चुके है जो आपने नहीं किये तो आपको periodically check करते रहना कि ऐसे कोई apps तो नहीं है जो आपने install नहीं किये अगर ऐसे कोई apps आपको देखने को मिलते है तो उसका मतलब एक possibility यह ही है कि hacker ने आपके phone को hack किया है और उसके बाद उन apps को आपके phone में install किया है next आपको ये check करना है कि आपके iPhone की battery तो अच्छी है लेकिन फिर भी हो switch off हो जा रहा है याँ फिर हो reboot हो जा रहा है अगर हो automatically reboot हो रहा है याँ फिर switch off हो रहा है तो then there is a possibility of a hack attack अब ऐसा भी हो सकता है कि आपके iPhone का switch off करने कोशि़िश कर रहे हैं लेकिन हो switch off नहीं हो रहा है या फिर switch off होने के बाद कुछ activities हो रही है जैसे के wifi on off हो जा रहा है flashlight on off हो जा रही है या फिर ऐसी कोई activities automatically हो रही है जो आपने नहीं किये तो उसका मतलब अगेन ये same आता है कि hacker ने हो सकता है कि आपके iPhone को control ले लिया है अब normal course में अगर आप अपने iPhone को switch off नहीं भी कर रहे हो that time भी अगर wifi on off हो रहा है mobile data इसकी on off हो रही है flashlight on off हो रही है या फिर control center इसका खुल जा रहा है कहने का मतलब कोई भी ऐसी activity हो रही है जो आप नहीं कर रहे हो उसका मतलब यह के वो hacker remotely access कर रहा है आपके phone को next आपको यह check करना है कि ऐसे कोई apps background में काम तो नहीं कर रहे है जो आपने open ही नहीं किये तो जब open नहीं किये तो background में work कैसे कर रहे है तो यह आपको अच्छी तरह check कर लेना है क्योंकि background activity में अगर कोई भी apps चल रहे है उसका मतलब यह के उस hacker ने उस app को install किया है आपके phone में वो run भी कर रहा है उसको next कुछ लोगों को unknown calendar invitation देखने को मिलते है तो calendar में अगर आपको ऐसे invitations मिलते है जो unknown sources से आए तो आपको उसके उपर सबसे पहले तो click नहीं करना है and second ने आपको check कर लेना है क्या है एक possibility hacker attack की अब Apple ने आपको एक option दिया है that is जब भी आप microphone या फिर camera को on करते हो तो green या फिर orange light चालो होती है depending on whichever situation it is लेकिर अगर ये green और orange light चालो ही नहीं हो रही है जब आप camera यूज़ कर रहे हो या फिर microphone यूज़ कर रहे हो या फिर आप नहीं यूज़ कर रहे हो इन apps को फिर भी ये green और औरेंज light चालो हो जा रही है तो उसका मतलब यह है कि उस hacker ने control ले लिया है और वो कुछ आपकी camera and microphone के थूँ आपकी data चोरी करने के कोशिश कर रहे है अब next आपको ये check कर लेना है कि कोई ऐसे unknown devices तो नहीं है जो आपके Apple ID से connected है और उसके लिए आपको आना है settings में settings में जहाँ पर आपका नाम लिखा हुआ है वहाँ पर आपको click करना है उसके बाद नीचे आपको सारे devices की list दिख जाएगी अब in my case मेरा iPhone दिख रहा है मेरा iPad Air दिख रहा है मेरा Macbook दिख रहा है लेकिन ये सारे devices मेरे जो मैं use कर रहा हूँ इसलिए यहाँ पर दिख रहे है and click करने के बाद next आपको यहाँ पर option मिलेगा remove from account जैसे आप remove from account करोगे तो ये device आपके Apple ID से unlink हो जाएगा तो ये चीज को आपको check करके यहाँ से आके उसको remove कर देना है अब इन में से कुछ possibilities कोई सही reason के वज़े से भी हो सकती है लेकिन chances ये भी है कोई hacker attack भी हो सकता है तो आपको एक step आगे रहना है hacker से and आपको पता करके रखना है आपके iPhone को जान लेना है so that वो hacker आपके iPhone से कोई भी data चोरी नहीं कर पाए and इसलिए it is better to be sure than sorry तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो के लिए वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो like and share जरूर करें चैनल पर पहली बार आया है तो subscribe कर सकते हो पास में आपको जो bell आइकन दिख रहा है उस पर भी click जरूर करें दिखते रहे ओलोजी एन टेकेन इंदियो मिलते है नेक्स्ट वीडियो में